कृषि कानून के खिलाफ किसान संगठनों ने आज भारत बंद का ऐलान किया है। पंजाब हरियाणा में इसका असर भी देखने को मिल रहा है। पंजाब हरियाणा में कई जगह हाईवे को प्रदर्शनकारियों ने बंद कर दिया है, तो वहीं दिल्ली एनसीआर में पुलिस मुस्तैद है। तीन कृषि कानूनों के खिलाफ संयुक्त किसान मोर्चा ने आज भारत बंद बुलाया है। इस बंद को देश की कई राजनीतिक पार्टियों का भी समर्थन मिला है। बंद को देखते हुए दिल्ली में सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए गए हैं। दिल्ली पुलिस ने साफ कह दिया है कि प्रदर्शनकारियों को दिल्ली में घुसने की अनुमति नहीं होगी। एक तरफ किसान नेता बोल रहे हैं कि सरकार तीनों कृषि बयान वापस ले, तो दूसरी ओर सरकार की तरफ से एक बार फिर बातचीत के दरवाजे खुले होने की बात कही गई है। वहीं स्थिति काबू में रहे, इसके लिए दिल्ली पुलिस ने भी कमर कस ली है। प्रदर्शनकारियों को दिल्ली में घुसने की अनुमति नहीं देने की बात दिल्ली पुलिस की तरफ से कही गई है। पुलिस उपायुक्त दीपक यादव ने कहा, भारत बंद के मद्देनजर एहतियात के तौर पर सुरक्षा के पर्याप्त इंतजाम किए गए हैं। सीमावर्ती इलाकों में जांच चौकियों को मजबूत किया गया है और इंडिया गेट एवं विजय चौक सहित सभी महत्वपूर्ण प्रतिष्ठानों में पर्याप्त तैनाती की जाएगी। बता दें, इस आंदोलन को राजनीतिक पार्टियों का भी समर्थन मिल रहा है। विपक्ष की कई पार्टियों ने खुलकर बंद को समर्थन देने का ऐलान किया है, जिसमें कांग्रेस, एसपी, बीएसपी, आप, डीएमके, आरजेडी, लेफ्ट पार्टियां भी शामिल हैं। कांग्रेस ने अपने सभी कार्यकर्ताओं को भारत बंद में भाग लेने के लिए कहा है। पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह भोपाल में धरना देंगे तो बिहार में महागठबंधन भी सड़कों पर उतरेगा। पंजाब कांग्रेस के अध्यक्ष नवजोत सिंह सिद्धू ने भी बंद के समर्थन में ट्वीट किया। सिद्धू ने लिखा, पंजाब कांग्रेस मजबूती से किसानों के साथ खड़ी है। सही और गलत की जंग में हम तटस्थ नहीं रह सकते हैं। किसानों के मुताबिक भारत बंद के दौरान सुबह 6 बजे से शाम 4 बजे तक सभी जरूरी सेवाएं पूर्ण रूप से चालू रहेंगी। एसकेएम यानी संयुक्त किसान मोर्चा के अनुसार भारत बंद में श्रमिक संघों, ट्रेड यूनियनों, कर्मचारियों और छात्र संघों, महिला संगठनों और ट्रांसपोर्टरों के संघों को शामिल किया गया है। किसान नेताओं का दावा है कि पूरे भारत से लोगों का भारी समर्थन मिल रहा है। भारत बंद सफल रहेगा। इसके साथ ही लोगों से अपील की है कि शांति बनाए रखें, कानून के दायरे में रहकर बंद को सफल बनाएं। जनतंत्र टीवी के लिए सुधांशु चौरसिया की रिपोर्ट।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.
Download कीजिए जनतंत्र टीवी ऐप को, जो कि अवेलेबल है गूगल प्ले और ऐप स्टोर पर। अधिक जानकारी के लिए अभी डाउनलोड करें।